दोस्तों आपका स्वागत है Art-gyan-kala में। दोस्तों इस वीडियो में आपको अजंता यानी भारतीय स्थापत्य कला मंदिर और स्तूप के बारे में पूरा विधिवत जानकारी मिलेगी, जिसमें से अजंता, एलोरा, एलिफेंटा इन गुफाओं के बारे में विधिवत जानकारी वो चीज़ें मिलेंगी जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो कैसे क्या क्या है सारी जानकारी आइए देखते हैं। महाराष्ट्र और औरंगाबाद, अगर हम अजंता की बात करें तो अजंता अजंता कहाँ स्थित है, कितनी गुफाएं हैं, इन सभी के बारे में, कौन सी गुफाओं में क्या क्या है, तो इन सभी के बारे में ज़्यादातर एग्ज़ाम में पूछा जाता है। और फिर से मैं वही चीज़ आपको बताने जा रहा हूँ और आप जो भी जानते हैं उसमें से आप इसको भी देखते रहिए कि क्या क्या कैसे कैसे बताया गया है। आइए स्टार्ट करते हैं अजंता गुफा के बारे में, जिसमें यह है कि महाराष्ट्र के औरंगाबाद से तकरीबन 106 किलोमीटर की दूरी पर अजंता गुफा पड़ती है। तो यहाँ पे ये नहीं पूछा जाएगा कि अजंता औरंगाबाद से अजंता कितनी दूरी पे पड़ती है या हाँ कि कहाँ पड़ती है, ये पूछा जा सकता है, यानी महाराष्ट्र में औरंगाबाद, ये सभी पूछा जा सकता है, लेकिन किलोमीटर नहीं पूछा जा सकता। हाँ ये पूछा जा सकता है अजंता और एलोरा की गुफाओं के बीच की दूरी कितना है, ये पूछा जा सकता है, समझ रहे हैं। तो ये सभी जानकारी आपको रखना ज़रूरी है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। अजंता में छोटी बड़ी सब मिला के गुफाएं जो है तीस गुफाएं हैं, जिसमें से पाँच चैत्य गुफाएं हैं और पच्चीस बिहार गुफाएं हैं। अजंता की चैत्य गुफा दस और उसके साथ ही बिहार गुफा बारह तेरह सबसे प्राचीन है। गुफा संख्या दस जो है चैत्य गुफा है वो सब, और बिहार गुफाओं में बारह और तेरह ये जो गुफाएं हैं सबसे प्राचीन है। अजंता शैली के चित्रण की विधि विधा के बारे में बात करें तो फ्रेस्को पेंटिंग में है, फ्रेस्को में है, ठीक है, टेम्परा माध्यम। तो पहली गुफा की पूरी दीवार पर मार विजय, ध्यान दीजिएगा, पहली गुफा की पूरी दीवार पर मार विजय तपस्या, यानी जो चित्र है वो है तपस्या बुद्ध पर मार यानी कामदेव का आक्रमण, जिसमें बुद्ध की जीत हुई है। यह चित्र अंकित हुआ है पहली गुफा में। बिहार गुफा नंबर एक की भित्तियों पर पद्मपाणि अवलोकितेश्वर के चित्र हैं, ठीक है। ये गुफा संख्या है जो कि अजंता के सबसे फेमस चित्रों में से एक है, गुफा संख्या एक की पद्मपाणि अवलोकितेश्वर, ठीक है। और अजंता की सत्रहवीं गुफा में माता पुत्र यानी यशोधरा और राहुल का चित्र है, जिसे राहुल समर्पण भी कहते हैं। यह चित्र बहुत ही बहुत बार पूछा गया है एग्जाम में, ठीक है। अजंता की शैली को वाचस्पति गौरेला के तीन प्रमुख भागों में इन्होंने बांटा है, और कौन-कौन से आप देखते हैं कि आलंकारिक रूप, रूप वैदिक रूप और वर्णनात्मक रूप। तो आलंकारिक रूप कैसी श्रेणी में आता है, तो यह इस श्रेणी के चित्र जो है पशु पक्षी, राक्षस, गंधर्व, अप्सरा, पुष्पलताओं आदि से संबंधित है अलंकारिक में, ठीक है। उसमें से पशु पक्षी, राक्षस, गंधर्व, अप्सरा, पुष्पलताएं, ये सभी अलंकारिक में आती हैं। और रूप वैदिक जो है वह लोकपाल, बुद्ध बोधिसत्व, राजा रानियों की अलंग आकृतियों से संबंधित चित्र है, तो जिसमें रूप वैदिक आता है, यानी कहने का मतलब रूप वैदिक जिसमें रूप हो, ठीक है, वैदिक रूप वैदिक यानी लोकपाल, बुद्ध बोधिसत्व, राजा रानी की आकृतियाँ, ये सभी हैं। और वर्णात्मक में तीन है, तो वर्णात्मक, अलंकारिक, रूप वैदिक और वर्णात्मक, तो तीसरा जो है वर्णात्मक है। वर्णात्मक में जातक कथाओं से संबंधित चित्र है, यानी जातक कथाओं यानी बौद्ध, बौद्ध के, बुद्ध के पूर्वजन्म की कथाएं, जातक कथाएं, तो जातक कथाओं से संबंधित है वर्णात्मक में। पूछा जाता है ऐसे कि जातक कथाएं किस वर्ण वर्ग में आती हैं, तो यह वर्णात्मक में आती हैं, वर्णा, वर्णात्मक भागों में बांटा गया है जातक कथाओं को। और इस शैली का जो विकास हुआ वह शुंग, कुषाण, गुप्तकाल, वाकाटक, चालुक्य वंशी राजाओं के काल में हुआ। और इस शैली के चित्रों में रेखाएं संतुलित हैं जो कलाकारों की कुशलता का परिचायक हैं। अजंता चित्र शैली के चित्रों का रंग संयोजन प्राकृतिक से प्रेरित लगता है, जिसमें गेरुआ, रामरज, हरा, काजल, नीला और चूने के रंग का विशेष प्रयोग किया गया है। अजंता के चित्रों में जीवन के भौतिक व आध्यात्मिक पक्षों की अति सुंदर अभिव्यक्ति हुई है, जिसमें गांव के सामान्य व शांत जीवन के साथ साथ नगर के कोलाहपूर्ण जीवन का सजीव चित्रण मिलता है अजंता में, ठीक है। और इस चित्र शैली में हर्ष, प्रेम, क्रोध, भय, लज्जा, करुणा, मैत्री आदि भावों को सफल अभिव्यक्ति की गई है। अजंता की कला की नारियों को महत्वपूर्ण स्थान दिया गया है। यहाँ नारी की आदर्श छवि को स्वीकार करते हुए उनका चित्रण मानवीय रूप से करने के बजाय सैद्धांतिक रूप से किया गया है। तो ये सारी चित्र जो है अजंता के। अब आपको मैं पहले पिछले भी वीडियो में बताया हूँ, अजंता में जो तीस गुफाएं हैं, तीनों तीस गुफा में से छह गुफाओं में चित्र हैं। कौन सी गुफा सबसे प्राचीन है, ठीक है, और गुफा संख्या एक दो जो है वह सबसे नई गुफा है। तो ये सब सारे और पहली गुफा में मतलब एक दो, ठीक है, नौ दस और सोलह सत्रह, ये जो छह गुफाएं, इनमें से कौन सी कौन सी किसका किसका क्या काल है और कौन सी गुफाओं में क्या क्या चित्र हैं, ये सभी मैं पिछली वीडियो में बताया हूँ। आपको डिस्क्रिप्शन में भी लिंक उसका दे दूंगा, देख लीजिएगा। आइए एलोरा गुफा के बारे में थोड़ा सा देखते हैं। तो एलोरा गुफा जो इसका नाम है एलापुर या एलापुर, इसकी गुफा प्राचीन नाम है। गुफाएं वे बीरुल नाम से भी इसे जानते जा, जाता है। तो एलोरा, एलापुर, एलूर के नाम से इसे जाना जाता है। गुफाएं महाराष्ट्र के अजंता से 50 किलोमीटर की दूरी पर है। इतना आप जानते रहिए। जैसा मैंने कहा कि यहाँ पूछा जाता है कि एलोरा अजंता से की दूरी कितना है, 50 किलोमीटर की दूरी है, 50 से 60 के बीच की है। यहाँ 50 मैं बता रहा हूँ तो 50 ही है। एलोरा में पहले तिरपन तिरालीस गुफाएँ ज्ञात थी, किंतु फरवरी सन दो हज़ार नब्बे के खोज के बाद यहाँ अट्ठाईस नई गुफाओं का को प्रकाश में लाया गया। अतः इसकी वर्तमान ज्ञात संख्या इकहत्तर है एलोरा में, लेकिन इकहत्तर गुफाएँ जो हैं ये अपवाद में गिनी जाती हैं, तो आप तिरालीस गुफाओं को जानेंगे। ठीक है, गुफा संख्या पंद्रह दशावतार गुफा के नाम से प्रसिद्ध है। इस गुफा में मुख्यतः शिव के विभिन्न अलौकिक कार्यों का प्रदर्शन किया गया है। मंदिरों में सोलह नंबर की कैलाश नामक ब्राह्मण मंदिर सर्वश्रेष्ठ है। एक ही चट्टान को काट कर बनाया गया इतना विशाल मंदिर संसार के अत्यंत संसार में अत्यंत कहीं है ही नहीं। इस मंदिर के भित्ति चित्रों में लंकेश्वर, इंद्रसभा, गणेश आदि उत्सव चित्र हैं। इन चित्रों की विशेषताओं में विशेषताएं नुकीली नाक, जकड़े हुए हाथ पैर, एक आंख चेहरे से बाहर झुकती हुई और चेहरों का कठोरता का भाव दिखाई देता है। एलोरा की मूर्तियों में बौद्ध शैव और जैन धर्म का बौद्ध बौद्ध शैव और जैन धर्म का सामंजस्य दिखाई देता है, यानी तीनों धर्म से संबंधित है। कौन सी गुफा किस किन किन यानी कितनी गुफा किन किन धर्मों से संबंधित है, सारी जानकारी मैं नेक्स्ट वीडियो में दिया हूँ और नेक्स्ट वीडियो में भी दूंगा। ठीक है, अभी सारांश बता रहा हूँ और आगे एक एक करके डिटेल से बताया जाएगा। आइए, महाराष्ट्र में ही एलिफेंटा गुफा है, जो कि एलिफेंटा मुंबई से छः किलोमीटर की दूरी पर समुद्र के से घिरा हुआ एक टापू है, जिसका वास्तविक नाम धारापुरी है। एलिफेंटा गुफा के प्रवेश द्वार पर चट्टान पर खोदकर बनाई हुई कई विशाल हाथियों की मूर्तियां हैं, इसलिए इन्हें एलिफेंटा के नाम से पुकारा जाता है। यहाँ की गुफाएं एक विशाल शिलाखंड को काटकर बनाई गई हैं, जिसमें से एक गुफा काफ़ी लंबी चौड़ी है, उसकी एक छत बहुत बड़ी है, एक ही छत में है, वह कई प्रवेश मार्ग हैं। गुफाओं के भीतर अत्यंत भावपूर्ण मुद्रा में कई सुंदर मूर्तियां स्थापित की गई हैं। एलिफेंटा में प्राचीन कला के नमूने कलचुरिया कालीन मूर्तियां हैं। तो दोस्तों ये वीडियो इतना ही, और नेक्स्ट वीडियो में आपको अजंता एलोरा और एलिफेंटा इन सभी के बारे में डिटेल से आगे बताता रहूँगा। आप मेरे वीडियो पर अगर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मिलता रहे। और वीडियो जैसा भी लगा हो कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करें और लाइक करें। Thank you for watching my video.